प्रस्तुत है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम Kisan Ki Baat.
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
श्रोताओं, स्वागत है आपका एक और नई कड़ी लेकर, नई जानकारियां लेकर हम आपके साथ हाजिर हैं। जैसा आप सभी जानते हैं कि हमारा जो मुख्य लक्ष्य है वो किसानों की बेहतरी करना, उनकी लागत को कम करके उनकी आय को बढ़ाना है, ताकि किसान की जो उन्नति है उससे जो देश की सीधी अर्थव्यवस्था है और जो देश की तरक्की है वो भी जुड़ी हुई है और वो भी आगे बढ़े। कोशिश यही है कि किसानों की आय जल्द से जल्द दोगुनी हो और उनकी जो किसानों में जो तकनीक जो जितनी भी उपलब्ध है, जितनी भी योजनाएं हैं, उनके बारे में हम अपने किसान भाइयों को बता सकें, ताकि वो उसका लाभ उठाकर उससे और ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। और यही एक और कड़ी लेकर हाजिर हैं आपके साथ। आज मैं हूं अरविंद और मेरे साथ हैं
मैं हूं आपके साथ कोमल भारती। और अरविंद, जैसा कि आपने कहा कि हम अपने हर कार्यक्रम में ये निरंतर कोशिश करते हैं कि जितने भी मित्र हमसे जुड़ते हैं हफ्ते दर हफ्ते, चाहे वो फ़ोन के माध्यम से हो, एसएमएस के माध्यम से हो, वो हम कोशिश करते हैं कि उन तक वो सारी जानकारियां पहुंचाएं। सिर्फ परंपरागत खेती तक ही वो सीमित ना रहे, बल्कि परंपरागत खेती में वो वैज्ञानिक ढंग को भी शामिल करें, जिससे कि उनकी जो खेती है वो उन्नत तरीके से हो सके, फसल बहुत अच्छी आए और बाजार में जाकर के जब उनको उसका लाभ मिले तो उससे ना सिर्फ वो आगे बढ़े, बल्कि ये जो देश है उसकी अर्थव्यवस्था जो कि खेती पर निर्भर करती है वो भी आगे बढ़े।
जी हाँ, और तमाम तरह की जो योजना है भारत सरकार लेकर आती है, हम सीधे सीधे कोशिश करते हैं कि उसकी जो सभी जानकारी है आप तक पहुंचे और आप उससे लाभ उठा सकें। इसके साथ ही हमारा हमेशा कोशिश रहती है कि जितने भी विशेषज्ञ हैं कृषि से जुड़े हुए, वो सीधे आपसे जो ना आपसे बात करें, वो अपनी जो बात है और आपके जो सवाल है उनका भी जवाब दें और उनकी जो विशेषज्ञता है कृषि को लेकर उसका आप लाभ उठा सकें।
बिल्कुल, इसीलिए हम समय समय पर अपने स्टूडियो में विशेषज्ञों को आमंत्रित करते हैं और समय समय पर ऐसे ऐसे विषय लेकर के आते हैं जिससे कि आपको अगर उस विषय से जुड़ी हुई कोई भी परेशानियां हो, कोई भी दिक्कत हो, तो आप सीधे हमारे स्टूडियो में फ़ोन करके हमारे विशेषज्ञ से अपनी उस समस्या का निदान पा सकते हैं। और इस समय आप खेतों में क्या काम कर सकते हैं, इस तरह की जानकारियां भी जो हैं वो आपको हमारे इन कार्यक्रमों के ज़रिए मिलती है। और इसी कड़ी में आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं प्राकृतिक खेती द्वारा खुशहाल किसान जो होते हैं उस विषय पर बातचीत।
जी हाँ, विशेषज्ञ हैं डॉक्टर वंदना द्विवेदी, सलाहकार I N M A कृषि मंत्रालय, भारत सरकार।
नमस्कार किसान भाइयों, हमारे प्राचीन काल से ही आप जानते हैं कि क्षिति जल पावक गगन समीरा, इन सबसे बना अधम शरीरा। और जो ये क्षिति है, ये जो पंच तत्व हैं, इनमें क्षिति जो है वो पृथ्वी तत्व अर्थात मिट्टी यानी सॉइल को दर्शाती है। तो इसी विषय पे आज हम प्राकृतिक खेती के ऊपर आपसे चर्चा करेंगे। देखिए, खेती न केवल अर्थव्यवस्था के लिए बल्कि समाज के समग्र अस्तित्व हेतु अत्यंत महत्वपूर्ण सेक्टर है और विशेषकर भारत जैसे 135 करोड़ से भी अधिक आबादी वाले देश में खेती का महत्व केवल जीडीपी में उसके योगदान से नहीं आंका जा सकता, बल्कि हमारी खाद्य सुरक्षा की रीढ़ है। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में भी यह स्पष्ट सीख मिली कि भारत जैसे कृषि प्रधान देश को न केवल अपनी खाद्य सुरक्षा सुदृढ़ रखनी चाहिए, बल्कि पूरी मानवता की इस मूलभूत आवश्यकता में योगदान के लिए सदैव तत्पर रहना चाहिए। यह तभी संभव है जब मिट्टी, जल और पर्यावरण को संरक्षित रखते हुए कृषि उत्पादन में सतत वृद्धि हो और खेती किसानों के लिए लाभकारी उपक्रम बन सके। विगत कई दशकों में यद्यपि कृषि उत्पादन तो काफी भारत में बढ़ा है और कई इसने कई कीर्तिमान स्थापित किए हैं, परंतु जाने अनजाने मिट्टी और पानी जैसे अमूल्य प्राकृतिक संसाधनों की अनदेखी हुई है। उत्पादन लागत बढ़ने से किसानों की शुद्ध आय में गिरावट आना स्वाभाविक है। इसके अतिरिक्त वैश्विक जलवायु परिवर्तन ने टिकाऊ खेती के लिए एक नई चुनौतियां खड़ी कर दी है। इन्हीं सब कारणों से भारत सरकार विभिन्न किसानमुखी योजनाओं के माध्यम से खेती की विभिन्न चुनौतियों का सामना करने और कृषि आय बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास करती रही है। इसी दिशा में प्राकृतिक खेती, जैविक खेती के प्रोत्साहन हेतु केंद्र और राज्य सरकारों के स्तर पर विशेष प्रयास किए जा रहे हैं। किसान भाइयों, आपने देखा कि पिछले सात वर्षों से सरकार ने किसानों की आय में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए कृषि में सुधार के अनेक उपाय किए हैं। यह सरकार तंत्र के स्थायित्व, लागत में कमी, बाजार तक पहुंच और किसानों को बेहतर मूल्य की प्राप्ति के लिए विभिन्न पहलों को बढ़ावा और सहयोग दे रही है। इन्हीं उभरती समस्याओं के समाधान की तलाश में खरीदे हुए इनपुट आदान पर आदानों पर किसानों की निर्भरता को कम करने के उद्देश्य से प्राकृतिक खेती एक आशाजनक विकल्प सिद्ध हुई है। प्राकृतिक खेती एकल फसल से बहु फसल प्रणाली में कृषि पद्धतियों के बदलाव पर बल देती है। मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि करने से मृदा स्वास्थ्य में सुधार होता है और इससे वांछित उत्पादकता के लिए फसलों को लगातार पोषक तत्वों की आपूर्ति सुनिश्चित होती है। देसी गाय और उसके गोबर और मूत्र ऐसे प्राथमिक कच्चे माल हैं जिनसे बीजामृत, जीवामृत और घन जीवामृत जैसे विभिन्न इनपुटों को बनाया जाता है खेत पर ही, और पोषक तत्वों और मिट्टी के लिए जीवन का स्रोत है। बायोमास के साथ मिट्टी में मिलाना और पूरे वर्ष मिट्टी को हरित आवरण से ढके रखना जैसे अन्य पारंपरिक प्रथाएं हैं। यहाँ तक कि बहुत कम पानी की उपलब्धता की स्थिति में भी ऐसी प्रथाएं संयोजित की जाती हैं जिन्हें अपनाए जाने के पहले वर्ष में ही निरंतर उत्पादकता सुनिश्चित होती है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी अपने जो अभी हाल के भाषणों में आपने सुना होगा कि प्राकृतिक खेती को एक जन आंदोलन के रूप में बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल दिया है। माननीय वित्त मंत्री ने अपने बजट भाषण में भी पहले चरण में गंगा नदी के जो पाँच किलोमीटर चौड़ा गलियारा है, उसमें कृषि रसायन मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने और प्राकृतिक जैविक खेती, आधुनिक कृषि, मूल संवर्धन प्रबंधन की जरूरतों को पूरा करने के लिए राज्यों को कृषि विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में संशोधित करने की आवश्यकता पर भी बल दिया है। निस्संदेह हरित क्रांति प्रौद्योगिकियों ने खाद्य उत्पादन परिदृश्य में क्रांति ला दी और हम एक भारतीय कृषि निर्वाह को निर्वाह से अधिशेष उत्पादक उद्यम में बदल दिया, यानी हम डेफिशिएंट से सफिशिएंट बन गए। अब भारत अधिकांश कृषि जिन्सों के उत्पादन में शीर्ष पर या दूसरे तीसरे स्थान पर है। नतीजतन कृषि में प्राथमिकताएं अब धीरे धीरे उत्पादन से संसाधन संरक्षण, मृदा स्वास्थ्य, उर्वरता की बहाली, मृदा और पर्यावरण पर अनुकूल प्रभाव को कम करने और प्राकृतिक और पारंपरिक प्रथाओं के आधार पर गैर रासायनिक कृषि प्रणालियों के युग में प्रवेश करने के लिए बदल रही हैं। गैर रासायनिक प्राकृतिक कृषि प्रणालियां जो बड़े पैमाने पर बायोमास पुनर्चक्रण, रिसाइकलिंग, प्राकृतिक पोषक चक्रों के जैविक कायाकल्प और ऑन फार्म खेत पर ही प्लांट और पशुधन आधारित आदानों पर निर्भर हैं। ऐसी पद्धतियां उभर रही हैं और देश के विभिन्न हिस्सों में सफलता के साथ उपयोग की जा रही हैं। ऐसी प्रणालियों को व्यापक स्तर पर प्राकृतिक खेती के रूप में वर्गीकृत किया जाता है और प्राकृतिक खेती प्रणाली गैर अपघटन, गैर घटते और संसाधन संरक्षण होने के अलावा कम लागत वाली भी है। किसानों को खरीदे गए आदानों से स्वतंत्रता देती है, तुलनीय उत्पादकता सुनिश्चित करती है, आय में वृद्धि करती है और मृदा पर्यावरण, मानव और जानवर सहित सभी जीवन रूपों के लिए सुरक्षित है। वर्तमान सरकार ने जो वर्ष 15-16 से एक परंपरागत कृषि विकास योजना के तहत जैविक खेती को बढ़ावा दे रही है, जिसमें सभी प्रकार की प्राकृतिक खेती, वैदिक खेती, होमा खेती, शून्य बजट प्राकृतिक खेती जैसे सभी विधाओं को एक स्थान दिया गया है और भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति अर्थात प्राकृतिक खेती भी इसमें शामिल है। भारत के विभिन्न राज्यों में आज प्राकृतिक कृषि पद्धति अर्थात बीपीकेपी Natural Farming का तेजी से प्रसार हो रहा है और विशेष रूप से जो दक्षिण भारत जैसे कि आंध्र प्रदेश में प्राकृतिक पद्धति जो है वो उस पर Natural Farming पे बहुत विस्तृत तरीके से कर रही है, बहुत बड़ा क्षेत्र उसमें प्राकृतिक खेती हो रही है। अधिक उत्पादन लागत, ब्याज की उच्च दर, ये सब समस्याएं हैं किसानों की। फसलों के परिवर्तनशील बाजार मूल्यों, बीजों सहित इनपुट की बढ़ती लागतों के कारण अधिक से अधिक किसान Natural Farming की अपना रहे हैं। भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के अंतर्गत Natural Farming पर ऋण पर निर्भरता को समाप्त करते हुए इसको हम लागू कर रहे हैं। ऋणी किसानों का ऋण समाप्त हो रहा है, ऐसा हम हम लोगों का मानना है। भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के अर्थात Natural Farming के जो पांच विशेष घटक हैं उसके विषय में हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे।
जैसे कि जीवामृत, बीजामृत, आच्छादन, मल्चिंग, वापसा, जड़ों में नमी, अंतर फसलन, ये सब इन सब गाय पर ही आधारित है और ऐतिहासिक रूप से भारतीय ग्रामीण जीवन का हिस्सा रही हैं। परंपरागत कृषि विकास योजना के निर्देशानुसार किसान भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति यानी बीपीए के केपी के अंतर्गत Natural Farming ले सकता है, उसका पैकेज अपना सकता है। पिछले वर्षों में इनको बढ़ावा देने के लिए देश में कई सारे राज्यों ने काफी विस्तार से इसमें काम किया है और क्षेत्र को लिया हुआ है। उदाहरण के तौर पर जैसे आंध्र प्रदेश ने लगभग एक लाख हेक्टेयर से भी ज्यादा एरिया में Natural Farming या प्राकृतिक खेती करी है और विभिन्न फसलें उगा रहे हैं। छत्तीसगढ़ भी इसमें आगे है, पिचासी हजार हेक्टेयर में ये कर रहा है। केरल चौरासी हजार हेक्टेयर में कर रहा है। हिमाचल प्रदेश बारह हजार हेक्टेयर में कर रहा है। झारखंड भी चौंतीस सौ हेक्टेयर में इसकी खेती कर रहा है। इसी तरीके से उड़ीसा चौबीस हजार हेक्टेयर में प्राकृतिक खेती कर रही है। मध्य प्रदेश निन्यानवे हजार हेक्टेयर एरिया में कर रहा है और तमिलनाडु ने दो हजार हेक्टेयर में शुरू किया। तो इस तरह से कहने का तात्पर्य है कि प्राकृतिक खेती के तहत अब तक लगभग चार लाख हेक्टेयर क्षेत्र से भी ज्यादा एरिया जो है वो लिया गया, क्षेत्रफल लिया गया है और इसको योजना लागू हो रही है। दो हजार बाईस तेईस में भी हमने चार प्रदेशों में इसको दिया हुआ है और एक लाख सत्ताईस हजार हेक्टेयर को मंजूरी दी है, जिसमें उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड राज्य हुए हैं, इनमें भी ये लागू की जा रही है। तो तात्पर्य यह है कि सभी राज्य इसमें आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और विशेषकर जो इस वर्ष जो योजना दी गई है प्राकृतिक खेती की, इन राज्यों में करीब एक लाख सत्ताईस हजार हेक्टेयर में, ये सब गंगा के पांच किलोमीटर के एरिया में ही दी गई है। तो प्राकृतिक खेती एक रसायन मुक्त प्राकृतिक कृषि प्रणाली है जिसमें कम लागत के आदानों का उपयोग, गाय के गोबर, मूत्र और पौधों के अर्क की सिफारिश की जाती है और इसमें जैसे मल्चिंग, अंतर फसलें जैसी इन सभी प्रथाओं को बढ़ावा दिया जाता है। जो इस प्राकृतिक खेती के जो पांच घटकों की हम बात करें, इसमें पहला तो जीवामृत है। यह एक किण्वित जो कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीवाणु होते हैं, तो ये किण्वित माइक्रोबियल संस्कृति है जो पोषक तत्व प्रदान करती है। यह एक उत्प्रेरक एजेंट के रूप में कार्य करता है जो मिट्टी में सूक्ष्म जीवों की गतिविधियों को बढ़ावा देता है और साथ ही साथ केंचुओं की गतिविधि को बढ़ावा देता है। 48 घंटे की किण्वन प्रक्रिया के दौरान ही गोबर और मूत्र में मौजूद एरोबिक और एनएरोबिक बैक्टीरिया कार्बनिक पदार्थ जैसे दाल का आटा को खाने से कई गुना बढ़ जाते हैं। जो कार्य हम बायो फर्टिलाइजर में लैब में करते हैं उनको और बायो फर्टिलाइजर तैयार करते हैं, ये जीवामृत जो है वो मिट्टी, खेत की मिट्टी में ही ये काम हो जाता है। तो ये हमारी जो मिट्टी है खेत की वो एक तरह से लैब का ही काम करती है। और तैयारी के लिए इसमें क्या है, मुट्ठी भर आबादित मिट्टी को रोगाणुओं और जीवों के मूल प्रजातियों के टीके मतलब इनोकुलेंट के रूप में मिला देते हैं, जिससे कि वो जो सूक्ष्म जीवाणु है वहां पे आ जाता है उस घोल में। पौधों में फंगल और बैक्टीरियल रोगों को रोकने में मदद करता है और यह केवल शुरुआत के तीन वर्षों में ही आवश्यक से इसके बाद लगातार ये सिस्टम में आत्मनिर्भर हो जाता है, यानी बार बार उसको नहीं देना पड़ता है। इसी तरह से दूसरा आदान घटक है बीजामृत। बीजामृत बीज अंकुरण या किसी भी रोपण सामग्री के लिए उपयोग में किया जाने वाला उपचार है। यह फंगस के साथ साथ मिट्टी जनित, बीज जनित रोगों से युवा जड़ों, जो नई जड़ों की रक्षा में प्रभावी है और आमतौर पर मानसून की अवधि के बाद पौधों को प्रभावित करते हैं। यह जीवामृत के समान, जीव मृथा के समान सामग्री से बना है, जैसे कि स्थानीय गाय का गोबर, एक शक्तिशाली प्राकृतिक कवकनाशी और गोमूत्र, एक मजबूत एंटीबैक्टीरियल तरल, चूना, मिट्टी इत्यादि। तो किसान भाइयों, इसी क्रम में तीसरा ये घटक आता है आच्छादन, मल्चिंग। ये भी एक तरह से जो मिट्टी को यदि हम ढक के रखते हैं किसी भी चीज से, चाहे प्ला, प्लास्टिक हो, पुआल हो, किसी भी चीज से या खत खतपरवार से भी करते हैं, तो इससे क्या होता है कि खेत में ही जो है फसलों को आवश्यकता मिलते हैं और ये जीवित रहती है, नहीं तो मृत सामग्री से भी बना हो सकता है यह आच्छादन। इसी तरह से वापसा जो जड़ों की नमी है, तो पौधों को जड़ों की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, इसलिए हरित क्रांति में सिंचाई पे बहुत ज्यादा जोर था। लेकिन यहाँ पे जो मिट्टी में हवा के अणु, पानी के अणु दोनों होते हैं, तो सिंचाई को कम करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, तो जड़ों में नमी के लिए एक वापसा किया जाता है। इस तरह से एक इंटरक्रॉपिंग, हमारा जो हरित क्रांति की सबसे बड़ी कमी यह है कि हमने मोनोक्रॉपिंग करी, यानी एक ही फसल पर धान धान ही कर रहे हैं, गेहूं गेहूं ही कर रहे हैं। तो ये जो हमारी जैविक खेती है, ये इंटरक्रॉपिंग का उद्देश्य है इसमें। और जमीन, उपलब्ध जमीन पर दो फसलें या उसके साथ साथ उगाते हैं, तो एक तो पैदावार भी अच्छी मिलती है और उससे जैव विविधता का निर्माण होता है, जो लाभकारी होती है, कीटाणुओं को भी आकर्षित करता है। और मोनोकल्चर के बागवानी के साथ ये संभव नहीं है। इस तरह से हम क्या देखें तो अगर की प्राकृतिक खेती अपनाने से बहुत सारे लाभ हैं। तो प्राकृतिक खेती सभी नागरिकों के स्वास्थ्य और पौष्टिक भोजन, पर्यावरण के संकट और सबसे महत्वपूर्ण समस्या जलवायु आपातकाल के कई मुद्दों का समाधान करती है। खेती की लागत को कम करना, अधिक आय होती है और पानी की आवश्यकता कम होती है, तो हमारा जलवायु परिवर्तन में एक लचीलापन आता है। और इसी तरह से हम देखें अधिक भोजन सुनिश्चित करने और पौष्टिक और वितरित करने के लिए नागरिकों का कल्याण हो, इसी प्राकृतिक खेती से सुनिश्चित कर सकते हैं। इसी तरह से चूंकि खेती लाभदायक हो गई है तो खेती प्राकृतिक के अनुकूल हो रही है, इसलिए युवा जो हैं वो कृषि की तरफ आकर्षित हो रहे हैं और गांव में रिवर्स माइग्रेशन भी बनता है इससे। तो सबसे महत्वपूर्ण यह है कि मृदा स्वास्थ्य, जल संरक्षण, जैव विविधता को बढ़ावा देने, जल और वायु को प्रदूषण कम करने और तटीय पारिस्थितिक तंत्र को पुनर्जीवित करने द्वारा भावी पीढ़ियों के हितों की रक्षा करने के लिए प्राकृतिक खेती बहुत ही आवश्यक है। यह सरकार के खर्च को भी कम करता है और भूजल के उपयोग को भी सही तरीके से उपयोग करने को सुनिश्चित करता है और किसान को परिवर्तन करने में सहायता करने में, बचत करने में कम से कम पांच गुना फायदा होता है। तो कहने का तात्पर्य है कि प्राकृतिक खेती अपनाइए और पर्यावरण को सुनिश्चित करिए, पर्यावरण बचाइए। आप अपना योगदान दीजिए और इसे करके तो देखिए। जैसे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आप थोड़े से एरिया में करके तो देखिए और खुद ही देखिए कि कितने लाभ हैं इसके। धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे प्राकृतिक खेती द्वारा खुशहाल किसान विषय पर बात। हमारे विशेषज्ञ थे डॉक्टर वंदना द्विवेदी, सलाहकार आईएनएम कृषि मंत्रालय भारत सरकार।
अरे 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 अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी शुद्धता झलकती थी हाँ माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं रे बेटे एक्सपीरियंस से बता रहे हैं धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं हाँ।
सच है? ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्स पर आकाशवाणी का एफएम गोल्ड चैनल सुन रहे हैं आप और कार्यक्रम चल रहा है Kisan Ki Baat. और कार्यक्रम Kisan Ki Baat में हम हमेशा बात करते हैं शनिवार के दिन अपने ऐसे किसान मित्र से जो कि कृषि के क्षेत्र में जिसने सफलता हासिल की हो, जिससे कि उसकी सफलता की कहानी जो है हमारे जरिए और बहुत सारे जो किसान मित्र हैं उन तक पहुंचे।
कोमल, जैसे कि आप जानते हैं, ज्ञान हमेशा बांटने से बढ़ता है। उसी तरह से अनुभव से भी सीखना एक बहुत ही अच्छा शिक्षा का माध्यम है कि जो हमारे किसान मित्र कर रहे हैं, उन्होंने कुछ नया किया हो, किस तरह से उन्होंने सफलता प्राप्त की, उससे अगर हमारे दूसरे किसान भाई को सीख सकें और उनको भी उसमें मदद मिले तो इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता। इसीलिए हम हमेशा प्रयास करते हैं कि सिर्फ जो सरकार की योजनाएं और विशेषज्ञ हैं उनके अलावा हम किसानों की बात भी सीधे किसानों तक पहुँचाएँ।
आइए आज आपको सुनवाते हैं किसान मित्र से ये बातचीत।
नमस्कार किसान भाइयों, सफलता की कहानी किसान की जुबानी में इस समय हमारे साथ हैं पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किसान गेना भाई पटेल।
नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानाभि पटेल है। बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट से मैं एक छोटे गांव के किसान हूँ, दिव्यांग हूँ, मैं चल नहीं सकता हूँ। मैं बचपन से ही कुछ अलग करने का सोच रहा था। मेरा पढ़ाई बारह तक हुआ है, तो मेरी परंपरागत खेती जो मेरे पिताजी करते थे उसमें मैंने कुछ ऐसा सोचा कि कुछ ऐसा किया जाए जो एक बार बोए और सालों तक उसकी आय मिलती रहे। इसके बारे में मैंने अध्ययन किया और यहाँ पे हमारे गुजरात राज्य में अनार की खेती कोई नहीं करता था। दो हजार चार पाँच के साल में मैंने वो अनार की खेती की शुरुआत की। तीन साल का पीरियड रहता है अनार का, तो अनार के बीच में हमने अंतरपाक किया था और दुग्ध पालन का थोड़ा ज्यादा कर दिया था, क्योंकि हमें तीन साल तक कुछ नहीं मिलता है तो किसान के लिए बहुत तकलीफ वाला मामला हो जाता है। ये प्राकृतिक खेती कर रहे हैं तो इसके लिए गैया रखी है, उसका गोबर से और उसका दूध का बेचान करके हमारा काम चलता था। तीन साल के बाद उत्पादन शुरू हो गया। मैंने वो अनार की शुरुआत की। उसी टाइम मेरे खेत पे बहुत सारे किसान आने लगे।
हमारे जो गांव है वो उसमें सब छोटे छोटे किसान है, किसी का दो एकड़ है, किसी का तीन एकड़ है, किसी का एक एकड़ जमीन है, तो उसमें हमारे किसानों को कुछ मिलता नहीं था। बात बताता हूँ कि जब एक एकड़ में चार सौ पौधे आते हैं अनार के, मान लो कि एक पौधे से बीस किलो अनार निकलता है, अनार का पचास रुपये से पर केजी रेट जाता है तो भी एक हजार रुपया मिलता है, तो चार लाख की आय एक एकड़ से होने लगी। कि सभी किसान मेरे खेत की मुलाकात के लिए आने लगे, हमारे जिला के किसान आए और जिले के किसान आए। मेरा 2009-10 के साल में एक करोड़ और सोलह लाख का जब अनार हुआ तो पूरे डिस्ट्रिक्ट में इसका बहुत हो गया कि ये किसान को कितना पैसा मिल रहा है, तो सभी लोग मेरे खेत की मुलाकात पे आने लगे। सब किसान भाइयों को मैंने गाइड किया। जो मेरा बनासकांठा जिला है उसमें सभी किसानों ने ये ड्रिप इरिगेशन अपनाया, उसी की वजह से पूरे देश में और हमारा जिला ड्रिप इरिगेशन में नंबर वन बन गया। कुल मिला के पचास हजार हेक्टेयर जमीन में पाँच से छह करोड़ पौधे लगे, उसकी वजह से जो पौधे लगे उसकी वजह से बारिश भी अच्छी होने लगी। मुझे हमारी गवर्नमेंट, हमारी गुजरात सरकार, राजस्थान सरकार ने हमें बहुत सारे पुरस्कार दिए। मुझे नौ से ज्यादा नेशनल अवार्ड मिले हैं और दो इंटरनेशनल अवार्ड मिले मुझे इजराइल में और ब्रिटिश पार्लियामेंट ऑफ लंदन में भी पुरस्कार मिला है। तो छब्बीस जनवरी 2017 के दिन सुबह में कॉल आया तो उन्होंने बोला कि ना भाई आपको कॉन्ग्रेचुलेशन के आपको भारत सरकार पद्मश्री से नवाजा जा रही है। तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। ये पद्मश्री मुझे तेरह चार दो हजार सत्रह के दिन दरबार हॉल नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में महामहिम राष्ट्रपति जी प्रणब मुखर्जी के कर कमलों से मुझे दिया गया। मानता हूँ कि मेरे किसान भाइयों की दुआओं से मुझे ये पद्मश्री मिला है। मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि मुझे पद्मश्री मिल जाएगा। एक मैं बात बताना चाहता हूँ कि मेरा अनार लेके नरेंद्र भाई मोदी जी को भेंट करने गया था, तो उसी टाइम उनको बहुत बड़ा साढ़े आठ सौ ग्राम का एक अनार का, ऐसे चार अनार मैंने माननीय सीएम साहब को भेंट किया था। उसके बाद में नरेंद्र मोदी जी 2014 में प्रधानमंत्री बन गए और 2016 में हमारे पास में दिशा सिटी पड़ता है, वहाँ पे माननीय प्रधानमंत्री जी पधारे हुए थे और उन्होंने मेरा नाम का जिक्र किया था कि हमारे एक मित्र है, दिव्यांग है। जब मेरा नाम लिया, मैं उसी सभा में तो नहीं था, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरे आंखों से अश्रु निकल रहे थे, क्योंकि एक गांव के छोटे छोटे किसान को जब प्रधानमंत्री जब उसके मुंह से नाम दे के मेरे मित्र बोले थे, तब मैंने बहुत खुशी, मैं क्या बात बताऊं कि हमारे जो प्रधानमंत्री जी है वो हमको याद करे। अभी मैं एक बात बताता हूं कि किसान भाइयों, सब मेरे जिला का, मेरे आसपास के सभी किसानों का जो माल बेचना था उसके उसमें बहुत तकलीफ हो रही थी कि इसको कैसे बेचा जाए। तो हमारे जो नरेंद्र भाई मोदी जी की हमारे किसानों की आय डबल करना है, तो उन्होंने मुझे दो तीन बार वहाँ पे दिल्ली में विज्ञान भवन में भी बुलाया था कि किसानों की आय डबल करने के लिए क्या किया जाए। तो हमने उसी टाइम एक सजेशन किया था कि किसानों का एफपीओ का गठन होना चाहिए। किसानों का 2016-17 में एक एफपीओ का गठन किया था और उसमें हम किसान के पास से अनार खरीदते हैं और जो माल किसान पकाते हैं वो सब माल खरीदते हैं कि हमने कश्मीर में भी एफपीओ बनाया और हमारे यहाँ बनासकांठा में बनाया है। तो हमारा यहाँ का अनार की गाड़ी भर के हम कश्मीर भेजते हैं और कश्मीर का एप्पल वो खरीद करके वो ही गाड़ी में एप्पल भेजते हैं। किसानों का बहुत अच्छी तरह से पैसा मिलता है, उसका कोई पैसों का तकलीफ नहीं होता है और किसान भाई बहुत खुश है। आपको मैं बताऊं, हर साल हम चालीस हजार किसानों की मानव रोजगारी दे रहे हैं। चुनौतियों के बिना कोई जीवन नहीं है और चुनौतियों के बिना कोई मजा नहीं है। जहाँ लोग रुकते हैं मैं वहीं से शुरू करता हूँ। मुझे कभी नहीं लगा कि ऐसा कुछ है जो मैं नहीं कर सकता। मेरे शब्दकोश में असंभव नाम को कोई शब्द नहीं है। निर्बल मन के मानवी को रास्ता मिलता नहीं और अडिग मन के मानवी को हिमालय नरता नहीं है।
पटेल साहब, कार्यक्रम Kisan Ki Baat में हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपने अनुभव साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए। फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार।
सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर आकाशवाणी का एफएम गोल्ड चैनल और कार्यक्रम चल रहा है Kisan Ki Baat. आज शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन के साथ साथ अगर बात करें तो पूरे देश में जो है वो मानसून आ चुका है अरविंद। और मानसून जब आया है तो अक्सर हम ये देखते हैं कि अब पूरे देश में ही जो है पानी की बहुत ज़्यादा कमी होनी शुरू हो गई है। तो ये मानसून बहुत अच्छा मौका है कि हम ये जो प्राकृतिक रूप से जो जल हमारे पास पहुंच रहा है वर्षा के माध्यम से, हम उस जल का अधिक से अधिक संचयन करें और उसको आने वाले समय में अलग अलग तरीके से उपयोग में लेने के लिए उसका संग्रह कर सकें।
जी हाँ, बहुत जगह इस तरह की बहुत ही अच्छी मिसालें हमने देखने को मिली ली हैं, जहाँ देश में कई जो पुराने जोहड़ थे, पोखरे थी, उनको पुनर्जीवित करके वहाँ जल वर्षा जल संचयन किया गया है, जिससे कि जब वर्षा नहीं होती है या सूखे का समय होता है तो पशुओं के लिए और खेती के लिए वहाँ पर जल की जो है कमी नहीं होती है। और प्राकृतिक रूप से हमें जो मिलता है उसको उसका हमें उपयोग बहुत ही अच्छी तरह से करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितना हो सकता है पानी को हम बचाएंगे वो हमें आगे काम आएगा। हमारी कृषि कहीं ना कहीं अभी भी जो ना वर्षा पर आधारित है, उसकी हम लोग बहुत ही अच्छी वर्षा हो तो खेती और ज़्यादा बेहतर होती है, लेकिन कई जगह बहुत ज़्यादा लंबे समय तक सूखा भी पड़ता है। तो ऐसे समय में जब वर्षा अच्छी होती है उसका संचयन करके हम आने वाले समय के लिए उसका उपयोग बहुत अच्छे तरह से कर सकते हैं। कृत्रिम रूप से भी पोखर बनाई जाती हैं, कुछ जोहड़ बनाए जाते हैं या कुछ इस तरह का बंदोबस्त किया जाता है कि पानी को वहाँ रोक के रखा जा सके। लेकिन शहरों में भी वर्षा जल संचयन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि कई शहरों में ऐसा देखा गया है कि वहाँ भी पानी की कमी हो जाती है एक समय में, खासतौर से गर्मियों में। तो इस मौसम में अगर वहाँ भी पानी को बचाने का, उसको संचयन करने का, बारिश के समय में किसी किसी तरह का टैंक बनाकर या कुछ तरह करके उसको अगर हम इस्तेमाल करें तो वो हमें अन्य सुविधाओं के लिए काम आ सकता है, चाहे वो बगीचे में पानी देना हो या अन्य घरेलू चीज़ों के लिए। और कई जगह बड़े शहरों से लेकर छोटे शहरों, यहाँ तक कि गाँव में भी निजी रूप में भी लोगों ने इसका शुरुआत की है और उसको संचयन करना किया है ताकि पानी का सदुपयोग हो सके। क्योंकि शहरों में कंक्रीट की बहुत ज़्यादा एक जाल होता है सड़कों के रूप में, कंस्ट्रक्शन के रूप में, तो वहाँ पर पानी ज़मीन में नहीं जा पाता और वो बहकर कहीं ना कहीं व्यर्थ होता है। तो उसको अगर आप संचित करेंगे, खासतौर से बड़ी जो सोसाइटीज़ है, बिल्डिंग्स हैं, तो उसका सदुपयोग बहुत ही बेहतर रूप से हो सकता है।
बिल्कुल, ये तो था कि आप वर्षा का जल संचयन किस तरह से कर सकते हैं और जैसा कि अरविंद आपने बताया कि बहुत सारी सोसाइटीज़ के रूप में भी ऐसा किया जाता है और अक्सर ऐसा देखने में भी आता है कि आजकल जो लोग हैं वो इस चीज़ को लेकर के बहुत जागरूक होते चले जा रहे हैं। तो अब जो नए नवनिर्मित जितने भी भवन होते हैं, फिर चाहे वो सरकारी हों या अपने निजी तौर पर हों, वहाँ पर भी लोग इसके लिए पहले से ही कुछ ना कुछ अपने प्लान बना करके चलते हैं और वहाँ पर भी वर्षा जल संचयन के लिए अलग से टैंक बनाना उन्होंने शुरू भी कर दिया है।
जी हाँ दोस्तों, आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। उम्मीद है कि आप जो है अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे और कोविड के प्रति सचेत रहेंगे। दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे अरविंद को
और मुझे कोमल को दीजिए इजाज़त।
नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।